हाँ, तो अपन आज बात करेंगे bstc Counselling की, जो कि आप सबको पता है कि आपकी bstc 2024 का जो एग्ज़ाम हुआ था 24 का, उसकी Counselling स्टार्ट हो चुकी है। और आप सबके मन में बहुत बड़ा क्वेश्चन है और होना भी चाहिए, क्योंकि आपने तैयारी करी थी, आपका रिजल्ट आ चुका है, तो हर किसी के मन में ये आपने आपने काफ़ी सारी जानकारी ले भी ली होगी। मैं छोटी सी मोटी थोड़ी कुछ नई जानकारी और दे देता हूँ, बाकी आपके माइंड में बहुत सारा नॉलेज ऑलरेडी भरा पड़ा है। देखो, Counselling अभी आपकी स्टार्ट हो चुकी है, आप सबको पता है 20 तारीख से, और ये आपकी आज से स्टार्ट होगी, 30 तारीख तक अभी Counselling होगी। इसमें थोड़ी सी अपन चर्चा करते हैं कि किन किन को Counselling करवानी चाहिए, किन को नहीं करवानी चाहिए, और अगर करवा भी रहे हैं तो कितना हम श्योर हैं, सिक्योर हैं, वो सारी बातें अपन कर लेंगे। थोड़ा सा रिजल्ट की तरफ ध्यान दें अगर अपन, तो इस बार के रिजल्ट में और पिछली बार के रिजल्ट में 20-25 नंबरों का फ़र्क है। पिछली बार जो 2023 का जो 23 का टॉपर था, उनके मार्क्स थे 525, ट्वेंटी, 525 मार्क्स थे, और जो संस्कृत है, संस्कृत टॉपर जो था उसके नंबर थे 489। ये 2023 की बात है। 24 के अंदर 558 वाला टॉपर है 558, यानी कि लमसम आप देखेंगे तो 25 कितने नंबर हो गए, 25 तो सीधे सीधे पड़े 8 और, यानी 33 नंबर ज़्यादा हैं। और यहाँ पर भी जो आपके 90 देखे तो 20-21 नंबर ज़्यादा हैं इस बार के संस्कृत टॉपर के। तो ये कुछ मार्क्स हैं। इसका मतलब डेफिनेटली ये है कि पेपर थोड़ा सा ईजी, और ईजी ना कह के मैं ये कहूँगा कि तैयारी करने वाले ज़्यादा हैं, अब तैयारी के सोर्सेज खूब अवेलेबल हैं, तो बच्चे खूब मेहनत करते हैं, इसलिए रिजल्ट को आगे धकेल दिया इन्होंने, बिल्कुल आगे गया है। इट मीन्स ये कि कट ऑफ बस ये जो यहाँ पर फ़र्क पड़ा है लगभग अंदाज़ा तय है। ये, ये आप छोटी बात नहीं माने इस चीज़ को, ये जो मैंने लिखी है ना, ये 100% ऐसा ही सभी एग्जामों में ऐसा ही होता है। टॉपर के क्या मार्क्स आ रहे हैं लगभग लगभग अवेलेबिलिटी आ जाती है। हालांकि कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि कुछ टॉपर बहुत अलग ही तरह के होते हैं, जो हो सकता है 2 3 4 5 साल से तैयारी कर रहे हो, लेकिन टॉपर के जो नीचे नंबर है वो भी तो आसपास के नंबर है, 550, 45, 48, लगभग इतने नंबर काफ़ी जनों के हैं। इट मीन्स यही है कि कट ऑफ पिछली बार से 20-30 नंबर ज़्यादा रहेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। पिछली बार 400 रही थी जनरल, अपन देखें मेल में 400 वालों का भी कहीं कहीं पर तो नहीं हुआ था। मेरे हिसाब से वही जो मैं रोजाना एक ही बात कहता आ रहा हूँ, 420, 430, 440, वो मामला है। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, छोटी सी बात देख ली, अभी मैं सारी बातें बताऊंगा। ये एक बार इस पर नज़र दौड़ा लेते हैं, हालांकि आपको साफ क्लियर नहीं दिख रहा होगा, ये मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा, और वैसे आपने इस चीज़ को देख भी लिया होगा। Counselling जो है वो आपकी 20 तारीख यानी शनिवार आज से 30 जुलाई सा तीस या दस दिन मान लो, आज का दिन तो ग्यारह दिन मान लीजिए, तीस जुलाई तक, ठीक है। यानी कि जो Counselling है वो बीस जुलाई से स्टार्ट हो चुकी है और ये आपके तीस जुलाई तक चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है, टाइम आपके पास में अभी भी है। कहाँ टाइम की ज़रूरत है वो पूरी बातें समझना, एक भी चीज़ को स्किप मत कर देना, ध्यान से सुनना। तीन हज़ार रुपये आपके लगेंगे Counselling कराने के लिए, ये साफ साफ बात मेंशन है, तीन हज़ार रुपये लगेंगे। जो ऑनलाइन नेट ई मित्र जो आप कोई सा भी अपने मोबाइल से कैसा भी ऑनलाइन कर सकते हो, ऑनलाइन भुगतान होगा, पैसे वैसे अलग से कोई देने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद में जो फर्स्ट चरण में अलॉटमेंट सूची आई आएगी आपकी, वो चार अगस्त को आएगी। मतलब जो फर्स्ट लिस्ट अलॉटमेंट की लिस्ट है वो अलॉटमेंट लिस्ट आ जाएगी चार अगस्त दो हज़ार चौबीस को। फिर आपका क्या होगा कि जिसका भी इस लिस्ट में नाम आ जाता है उसको तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये, ठीक है, तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये फीस और जमा करवानी है। तीन हज़ार तो लग गए सो लग गए, और फिर तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये जमा करानी है, और वो जमा भी वापस ऑनलाइन ही करवानी है, लेकिन वो भी कोई मजाक नहीं है, ठीक है, उसमें भी टाइम पीरियड है। वो चार अगस्त जैसे ही डेट आएगी उस तेरह हज़ार पाँच सौ की भी डेट है वो ज़्यादा नहीं है भाई, चार अगस्त 2024 से ग्यारह अगस्त तक ही है बस, ठीक है ना। तो चार अगस्त 2024 से ग्यारह अगस्त तक के बीच बीच में आपको फर्स्ट अलॉटमेंट के अंदर कॉलेज में फीस जमा करवानी पड़ेगी। और आपको रिपोर्टिंग टाइम जो उस कॉलेज में आपको जाना है वो आपको सोमवार पाँच तारीख से अटेंडेंस शुरू है, पाँच से लेके बारह के मान लीजिए रिपोर्टिंग करना है आपको कॉलेज में पाँच से बारह के बीच में। रिपोर्टिंग क्या है, पाँच अगस्त से पाँच अगस्त से बारह अगस्त, ठीक है ना, उनके बीच में अगस्त है वो रिपोर्टिंग टाइम हो जाएगा आपका, जिसमें भी आपको कॉलेज मिली वहाँ पर जाना ज़रूरी है। फिर आपका क्या लिखा हुआ है कि दस्तावेजों का सत्यापन वगैरह हो जाएगा मंडे यानी पाँच, वो तो खैर सेम ही डेट है, पाँच अगस्त ये पाँच अगस्त सेम ही है। फिर क्या है, फिर आपकी डेट स्टार्ट हो रही है कि आपको जो स्लिप मिलेगी है ना, वो भी सेम डेट है, पाँच से तेरह तक स्लिप लेनी है, वो खैर ऑनलाइन कर देंगे वो कॉलेज वाले। फिर अपवर्ड मूवमेंट आपको बताइए, जो मैंने पिछली बार अपवर्ड मूवमेंट पर अलग से वीडियो बना रखा है, उसको टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूंगा। अपवर्ड मूवमेंट वाली बात भी आपको ध्यान रखनी है, वो चौदह आठ दो हज़ार चौबीस से सोलह आठ तक तीन दिन अपवर्ड मूवमेंट है, चौदह पंद्रह सोलह अगस्त है ये, ठीक है ना। और अपवर्ड मूवमेंट के परिणाम घोषित हो जाएगा उन्नीस तारीख को, चौदह पंद्रह सोलह तीन दिन तो अपवर्ड मूवमेंट की डेट है, उन्नीस को रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा कि अपवर्ड में किस किस का नंबर आया है। रिपोर्टिंग अगर जिसका नंबर आ गया उसको रिपोर्टिंग करवानी है बीस इक्कीस बाईस अगस्त को। और उसके बाद में आपको बताइए कि संस्था ऑनलाइन पोर्टल, वो खैर आपको ऑनलाइन सत्यापित करके आपको भेज देंगे, मैसेज वगैरह मोबाइल पे जो आता है।
ये चीज़ें खैर आपने देख ली होगी, मैं इसको टेलीग्राम पर भी अभी शेयर कर दूंगा। डॉक्यूमेंट्स की बात की जाए तो टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट है, मूल निवास प्रमाण पत्र है, कास्ट सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र, ओबीसी वगैरह, एसटी एससी ओबी जो भी उनके पास में सर्टिफिकेट होना चाहिए। ट्वेल्थ की मार्कशीट अगर नहीं आई है तो आपको पता ही जो अपन ऑनलाइन रिजल्ट निकालते हैं उसकी फोटोकॉपी करवा लेना, वो चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। जैसे ही ओरिजिनल आएगी उस टाइम पर वो कॉलेज वालों को वापस दे देना। तो ये चीज़ें हैं। किसी के कोई बीपीएल वगैरह में हो आए तो आय प्रमाण पत्र भी बनवाते हैं, वो बनवा लेना, उसमें भी इनकम में इसमें जो है फीस वगैरह में कभी कभार माफ़ भी हो जाती है, कभी छूट हो जाती है, वो है। अगला प्रश्न वो है कि Counselling जो है वो किन किन को करानी चाहिए, बड़ा मुद्दा है। करवा के तो कोई भी करवा लो, मना कौन कर रहा है भाई। तीन हज़ार रुपये लगेंगे, तीन हज़ार रुपये लगेंगे, और अगर Counselling में नंबर नहीं आता है तो सौ रुपये काटेंगे और आपको उनतीस सौ रुपये दे देंगे, ठीक है। उनतीस सौ रुपये आपको वापस मिल जाएंगे। साल छः महीने में, चार महीने में, तीन महीने में, दो महीने में, एक महीने मिल सकते हैं। मामला भी बढ़िया चल रहा है, एग्जाम टाइम टू टाइम हो रहे हैं, तो कंफर्म है कि सौ रुपये मत देखना, सौ ही तो कटेंगे। तो Counselling करवाना चाहो तो करवा देना, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन भरोसे तो रह नहीं सकते, नंबर आए ढाई सौ और हवा में उछल रहा कि नंबर आ जाएगा, सपना ही मत ले बेटा, सपना ही मत ले भाई। साढ़े तीन सौ से नीचे तो मेरे हिसाब से तो कोई मतलब नहीं है, चांस तो साढ़े तीन सौ का भी नहीं है। लेकिन फीमेल और जो है महिलाएं, लड़कियां जो है फीमेल, वो साढ़े तीन सौ जिसके भी हैं लगभग, हालांकि चांस कम है लेकिन वो करवा लेना। साढ़े तीन सौ से ऊपर है तो सब करा लेना। और मेल वाले भाई साहब जो है ना तीन सौ अस्सी से ऊपर है तो करवाना, वरना क्या मतलब है अपने ना, तीन सौ अस्सी से ऊपर हो तो करवा लेना, वरना कोई चांस नहीं है। क्योंकि फीमेल है ना, फीमेल तो करवा ही लो अपने, तीन सौ चालीस है तो भी करवा लो, क्योंकि भाई असली नौकरी है फीमेल की है, पचास परसेंट आरक्षण, ठीक है ना, बिल्कुल। अब जो भी है लड़कों है तो है, मिल गया तो मिल गया लड़कियों को। तो ये चीज़ है, असली फ़ायदा आप ही को उठाना, ऐसी कोई लड़की ना रह जाए कि कोई थोड़ा सा मलाल रह जाए कि यार साढ़े तीन सौ वालों का भी हो गया, क्योंकि हो सकता है कभी कभी ऐसे लोग होते हैं। कैसे बताऊं क्या, देखो ऐसे, एक मिनट रुकना, ऐसे कि बीएसटीसी में कॉलेज भी मिल गई, कॉलेज मिल गई, लेकिन अब मन नहीं करा कि बीएसटीसी करूं, मन ना करे बीएसटीसी करने का कि नहीं यार बीएसटीसी में कॉलेज मिले तो क्या मुझे बीएसटीसी नहीं करनी, मैं तो पीटीटी करूंगा नेक्स्ट साल करूंगा, या फिर मैं तो सिविल सर्विस मैं छोड़ रहा हूँ, मैं, मैं नहीं करूंगा बीएसटीसी, मन नहीं लग रहा, हो गया, दिमाग घूम गया। होते हैं ऐसे, मिल जाते हैं ऐसे खूब सारे स्टूडेंट, ठीक है। तो उनका क्या होगा भाई, उनका फीस वगैरह रिफंड होगी क्या? हाँ हो जाएगी। उनके तीन हज़ार जो थे ना पैसे, अब एक तरीका है, लेकिन अगर वो कॉलेज मिल गई और अगर उसने कॉलेज के अंदर डेट जो मैंने आपको डेट बताई थी वो तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये अगर जमा करा दिए तब तो कोई मामला नहीं है, पैसा ही नहीं मिलेगा। जमा नहीं करवाए और कॉलेज मिलते ही दिमाग में नहीं यार मुझे तो नहीं करनी थी, मैं तो ऐसे ही मजाक कर रहा था। तो अगर मजाक कर रहा था, तेरा मन नहीं है तो कोई बात नहीं, पाँच सौ रुपये कटेंगे, पच्चीस सौ वापस मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो पच्चीस सौ रुपये मिल जाएंगे आपके, पाँच सौ रुपये कटेंगे। तो ऐसे अगर कोई बच्चे हो जो सीट छोड़ देते हैं तो फिर वहाँ पर उस कॉलेज में अगर वो आप कॉलेज आपने भर रखी है और आप ही वो कैंडिडेट एक बच रहे हो तो आपका नंबर आ सकता है, ऐसा भी चांस हो जाता है। तो ये तो रिस्क है भाई, किस्मत की बात भी है, लेकिन ऐसा होता नहीं है सब जगह। क्यों? क्योंकि सीट तो पच्चीस हज़ार ही है ना, लेना सिर्फ पच्चीस हज़ार को ही है, ठीक है। पच्चीस हज़ार लोगों को ही लेना है और पच्चीस हज़ार के लिए एक एक कॉलेज में भी बहुत ज़्यादा मतलब फॉर्म भरे जाएंगे। लगभग अंदाज़ा है कि एक सीट पर पच्चीस तीस जने बैठ रहे हैं एक सीट के लिए, तो कहाँ पच्चीस तीस का इतना बड़ी रिस्क हो नहीं सकती। एक जना छोड़ देगा, दो छोड़ देगा, तीन छोड़ देगा, पाँच, कोई एक ही कॉलेज में तीस तीस जने थोड़ी वापस मूड चेंज कर लेंगे, इम्पॉसिबल है। इसलिए साढ़े तीन सौ फीमेल देख लेना, एस टी एस सी भी देख लेना, एस टी एस सी वाले भी, और लड़के तीन सौ अस्सी देख लेना, बाकी चांस नहीं। हाँ, विडो अगर कोई है तो थ्री हंड्रेड प्लस भी करवा सकते हैं, चांस है पूरा पूरा। विडो वालों का चांस अलग से थोड़ी बहुत सीटें कैटेगरी वगैरह होती है, विधवाओं का कोटा है, तो दो सौ अस्सी है तो भी चेप देना, विधवा तो जो भी है सब भर देना, Counselling सौ रुपये तो कटने वाले हैं। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है। बाकी देखो Counselling कोई भी करवा सकता है, सौ रुपये का क्या है भर देना, लेकिन मतलब नहीं है ना माथा फोड़ी करो और फॉर्म भरो, मित्र वाले पास जाओगे सौ डेढ़ सौ वहाँ खर्च करो, टाइम वेस्ट करो, इससे नीचे मतलब नहीं है, इम्पॉसिबल सा काम मत करिए, ठीक है, ये बात है। और अगर पेमेंट किसी का करना हो तो पेमेंट तो आप जानते हो, अकाउंट डिटेल ढंग से भरना भाई, जिसका खाता चालू हो, ठीक है, वो अकाउंट डिटेल देना, वो चाहे खुद का हो चाहे मदर फादर किसी का भी हो, ब्रदर, वो दे, दे देना, खाता चालू होना चाहिए। कोशिश करना एस बी आई बैंक हो, वैसे कोई सा ही बैंक हो, लेकिन एस बी आई बैंक सही है, वैसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और फिर आपको जो को भराई जाएंगे अवेलेबल डिस्ट्रिक्ट, तो अवेलेबल डिस्ट्रिक्ट तो पूरे के पूरे तैंतीस के तैंतीस, इस बार तैंतीस जिले आ रहे हैं उस ऑप्शन में, पचास नहीं आ रहे, तो पूरे तैंतीस के तैंतीस जिले भर देना। अवेलेबल डिस्ट्रिक्ट तो खैर वो आप ऑटोमेटिक ही अवेलेबल हो जाएंगे। फिर हो सकता है फिर आपसे एक ऑप्शन हो रहा था कि फिल डिस्ट्रिक्ट प्रायोरिटी, प्रायोरिटी किसको देना चाहते हो, तो सीधी सी बात है अपने पास वाले जिले को देना चाहोगे, या फिर एक काम करना उस जिले को देना जहाँ पर सीट ज़्यादा हो, या फिर अलवर जैसे जिलों में, अलवर अजमेर इनमें थोड़ा ज़्यादा होती है, वैसे कोई बात नहीं, अपने हिसाब से एक बार प्रायोरिटी जिले दे देना, भाई ये मुझे ये जिला पहले चाहिए। और तीसरा फिर इस इन दोनों इसको भरने के बाद में इसको भरने के बाद में एक ऑप्शन और आएगा और यहाँ मात खा जाओगे आप। हालांकि ई मित्र वाला तो गलती नहीं करेगा, वो आपसे पूछ लेगा। यहाँ पर यस और नो का दो ऑप्शन है, यस और नो, मतलब एनीवेयर इन राजस्थान, हाँ भाई कहीं पर भी करवा ले, bstc का मौका मत छोड़ देना, एक डेढ़ साल पर पड़ जाओगे वापस, ठीक है। लोग तो हरियाणा पंजाब हरियाणा जा जाके भी bstc करके आ रहे हैं। तो अगर एनीवेयर इन राजस्थान आ रहा है तो इसको करना है यस, कि हाँ ठीक है, अगर मुझे इनमें से मिल जाए या मैंने जो प्रायोरिटी उसमें से मिल जाए, कहीं पर भी नहीं मिले तो एनीवेयर इन राजस्थान अगर कहीं पर भी सीट खाली हो इनको पता लगे कि ये बच्चे के नंबर समथिंग है, कहीं पर भी अगर चांस बैठे तो बैठ जाए। इसमें यस करना मत भूल जाना, ये विशेष तौर पे ध्यान रखना है। बाकी ये आपको विशेष ध्यान रखना भाई, Counselling करवाने वाली बात वही है, लड़कों में तो देख लो 400 से नीचे मतलब नहीं, 380 वाले भी चलो करा लेना, लड़कियां 350 करवा सकती है, विडो 300 के आसपास भी करवा सकती है, एस टी एस सी वाले भी लगभग इतना ही है मामला है ना, क्योंकि खूब पढ़ रहे हैं बच्चे, कोई ज़्यादा फर्क रहेगा नहीं। इनका विशेष तौर पे ध्यान रखना, जिसकी तैयारी कम हुई है कोई बात नहीं, दो ऑप्शन है भाई। एक बच्चा ऐसा होता है कि मुझे तो ओनली फॉर BSTC करना है और मुझे तो टीचर ही बनना है, तो बहुत बढ़िया अच्छा सपना है आपका, BSTC करो चाहे PTT करो, कोई सा भी करो, दोनों में टीचर बन सकते हो। ऑप्शन ये है कि आप टीचर बन जाओगे, लेकिन अब आपको मेरी मान लो आपको CET की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि CET की तैयारी करोगे तो BSTC automatic तैयार, ठीक है, ऑटोमेटिक तैयार हो जाएगा। और CET अगर आप निकाल लेते हो, क्योंकि 40% का मामला इस बार जहाँ जहाँ तक रह जाएगा, तो सारी वैकेंसी में फॉर्म भर पाओगे, तो डबल ऑप्शन हो जाएगा, डबल इंजन की सरकार की तरह आप भी डबल इंजन वाले हो जाओगे। यहाँ पर एक ऑप्शन ये रहेगा कि खूब सारी वैकेंसी 10+2 CET मांगते हैं, ठीक है, 10+2 वाली, उसमें आराम से फॉर्म भर पाओगे। और जब तक BSTC next time आएगी, पहले ही प्रयास के अंदर झंडे गाड़ दोगे, नंबर ले आओगे 500 के आसपास, ये मेरी गारंटी है। तो दोनों तैयारी करो, बहुत तगड़ी तैयारी करनी है, बिल्कुल निसंकोच तैयारी करनी है। इसमें क्या फ़र्क पड़ता है, आएगा तो ठीक है, वरना नेक्स्ट देखेंगे, क्योंकि प्रयास करना हाथ में है। CET की तैयारी कर लो, मेरी बात मान जाना। और MVCLASSES 2.0 के ऊपर मैंने आपको बैचेज चला रखे हैं, वो आप क्लास ले नहीं रहे हो ढंग से, जो हालांकि इंटेलिजेंट बच्चे तो समझ गए हैं। इंडियन पॉलिटी स्टार्ट हो चुकी है, राजस्थान पॉलिटी चल रही थी, एक बार पॉलिटी 5-7 दिन में, मैं आज क्लास जानबूझ के नहीं अपलोड की, जबकि मेरे पास कंटेंट बिल्कुल रेडी टू रेडी, एकदम रेडी है, लेकिन आप लोग जब इतना इंटरेस्ट नहीं दिखा पा रहे हो तो फिर मज़ा नहीं आएगा मेरे को। आज आपको मैं चेताने के लिए आया हूँ कि जाग जाओ, फिर दिन मिस कर रहे हो, एक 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 दिन फिर मिस मत करो। जो BSTC में तुम्हारी हालत हुई, जिनके कम नंबर है उनको कह रहा हूँ, वही कहीं CET में हालत ना हो जाए, इसलिए अभी से पढ़ना शुरू कर दो। CET निकालो, CET निकालोगे तो ऑटोमेटिक BSTC निकल जाएगा, ऑटोमेटिक रीट भी निकल जाएगा। सारा सिलेबस CET के अंदर मर्ज है, क्योंकि सबसे बड़ा सिलेबस CET का है, इसलिए पढ़ना शुरू करो जल्दी से। अपन 5-10 दिन में पॉलिटी खत्म करके साइंस शुरू करने वाले हैं। तो ये आपको मैं विशेष तौर पर कह रहा हूँ, दिन रात एक कर दो, मेहनत करो। Counselling तो करवा लेना, कोई दिक्कत नहीं है, जिसके पास में भी टाइम और कुछ वगैरह। हालांकि पिछली बार से कट ऑफ ज़्यादा रहेगी, 420-30 के नीचे कोई चांस नहीं है। फिर भी आप कमेंट कर देना है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर कोई डाउट हो तो और भी कोई हेल्प चाहिए तो मैं आपको उस पर भी एक सेशन अलग से बना दूंगा, ठीक है। I think ये बात है, आपको मोटिवेशन मिला होगा। और 100% तैयारी शुरू कर दो CET की तैयारी, जिसके मार्क्स कम रह रहे हैं और जिसके मार्क्स कम नहीं रह रहे हैं वो इसी चैनल पर अपने कल्चर बहुत बेहतरीन ढंग से करवा रखा है, राजस्थान पॉलिटी करवा रखी है, उनको पढ़ना शुरू करो रीट के लिए। हालांकि रीट का बैच बिल्कुल सेपरेट चलाऊंगा और राजस्थान जीके को पूरा दोबारा से पढ़ाऊंगा रीट के लिए। ये बात बता दूं, मैं कंटेंट तैयार कर रहा हूं और ज़्यादा प्लस कर रहा हूं। ये बात तो मैं बताना भूल ही गया कि रीट जो तैयारी, अब बीएसटीसी वाला बच्चा रीट की तैयारी करेगा, सीधी सी बात है। जो इंटेलिजेंट होगा, जो समझदार होगा, वो बीएसटीसी के साथ में अभी तुरंत बीएसटीसी साइड में चल रही है, रीट की तैयारी शुरू कर दी उसने। राजस्थान जी के ऐसा तैयार कर रहा हूं आपके, क्योंकि 180 नंबर का मामला है, राजस्थान जी के 180 नंबर का मामला है और इसके लिए ऐसी क्लासेज आपको मिलने वाली हैं। सेपरेट पैक होगा राजस्थान जी के पैक। और उसमें क्या खास बात रखी है अपन ने, इसमें जो लाइव टेस्ट रखूंगा वो देखना क्या लाइव टेस्ट होंगे, जबरदस्त होंगे वो, बहुत ज्यादा लाइन लाइन से प्रश्न बनाऊंगा इस बार, थोड़ा अलग करेंगे क्योंकि तैयारी ऐसी करनी है कि 180 में से मैं तो कहता हूं, हालांकि जीके में बहुत बड़ा चैलेंज होता है, लेकिन मैंने इस बार आपको बीएससी में कहा था ना, 45 प्लस प्रश्न अपने हूबहू जीके में, राजस्थान जीके में अपने नोट से आए हैं। वैसे ही 180 में सभी अपन 160 170 क्वेश्चन अपन को हर हालत में बाजी मारनी है, मतलब इतने नंबर तैयार करने हैं, मार्क क्वेश्चन तो नहीं, मतलब नंबर जो भी होंगे, खैर वो बहुत ज़्यादा प्रयास करेंगे, लेकिन सबसे बेस्ट राजस्थान जीके में टॉप एंड, अगर आपको नहीं आएगा तो किसी को भी नहीं आएगा, ये मेरी गारंटी है। इसलिए फिर अगर किसी को नहीं आएगा तो फिर अपने मेरिट में ऊपर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो राजस्थान जीके में झंडे गाड़ने हैं, बहुत ज़बरदस्त तैयारी करनी है और 2.0 के ऊपर पॉलिटी चल रही है, उस चैनल में आप ज़बरदस्त तरीके से पढ़ाई शुरू करो। Telegram Channel पर जुड़े रहें ताकि हर सारी खूब सारी चीज़ें हम अपन वहाँ पर शेयर करते रहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ बातें बतानी थी, और भी कोई डाउट हो, किसी भी चीज़ की क्वेरी हो तो आप कमेंट कर देना, मैं आपको उस पर भी अगला सेशन बना दूंगा, ठीक है। ओके।